Hello and welcome back guys to the another video of Mission90% Class 10। So अब हम करने वाले हैं शुरू चैप्टर नंबर 4 फिजिक्स का, और फिजिक्स सीरीज का लिंक आपको यार कमेंट में पिन किया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें सभी सीरीज वाइज आपको सभी चैप्टर्स मिल जाएंगे। तो chapter number 4 refraction of light at plane surfaces हम करने वाले हैं, और इस वीडियो के भी सिर्फ दो ही पार्ट्स होंगे, thirty thirty minutes each, thirty minutes के अप्रॉक्स ही होंगे यार दोनों, और हम सारा चैप्टर अच्छे से फिनिश कर देंगे और एक एक टॉपिक को अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम करेंगे कि रिफ्रैक्शन होती क्या है, प्लेन सरफेसेस पर पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो बता दूं ये एक सरफेस फिनोमिना है यार। आपने पहले क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा रिफ्लेक्शन के बारे में, ठीक है। आपने क्या पढ़ा था कि ऐसे कुछ मिरर होता है हमारा, ठीक है। हमने ये चीज़ पढ़ी थी कि कुछ इस तरह से हमारा मिरर होता है और यहाँ से हमारे पास एक लाइट गिरती है और वो यहाँ पर नॉर्मल बना देते हैं और यहाँ पर वो रिफ्लेक्ट हो जाती है। आपने यही पढ़ा था रिफ्लेक्शन में, लेकिन अब हम करेंगे रिफ्रैक्शन। यहाँ पर क्या होगा, एक मीडियम से लाइट आएगी और ये दूसरे मीडियम में चली जाएगी। अब ये कैसे होगा, क्यों होगा, किधर होगा, कहाँ पे होगा, ये सभी क्वेश्चंस के हमें आंसर इस चैप्टर में मिलेंगे। So let's start. सबसे पहले हम करेंगे रिफ्रैक्शन की एक छोटी सी एक्सप्लेनेशन, जो कुछ इस तरह से है कि the change in the direction of path of light when it passes from one medium to another. अब देखो यार क्या लिखा है यहाँ पर, change in the direction of path of light, यानी कि डायरेक्शन ऑफ पाथ, ठीक है, जहाँ पर लाइट पास करनी है हमारी। अब यहाँ पर देखो यार, इस तरह से अगर देखें हम यहाँ, ये हमारे पास मिरर था और यहाँ लाइट कुछ इस तरह से जानी चाहिए थी, ये कुछ सीधी जानी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर ये डायरेक्शन इसने की चेंज, यहाँ पर डेफिनेशन में वही लिखा है, और ये कुछ इस तरह से हो गई, या फिर ये कुछ इस तरह से भी जा सकती थी, या तो अब ये यहाँ पर को जाएगी या ये यहाँ को जाएगी, सीधी नहीं जाएगी। अब क्यों नहीं जाएगी, चलो अब आपको वो भी बताते हैं यार। देखो अब यहाँ पर अगर आप डेफिनेशन ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर आपको एक वर्ड दिखेगा from one medium to another, यानी कि मीडियम हम चेंज कर रहे हैं। अगर आपको पता हो अच्छे से, अगर नाइन्थ अच्छे से की है, अगर नहीं भी की तो कोई बात नहीं, बता देते हैं। मीडियम दो तरह के होते हैं, पहला हमारा होता है रेयरर मीडियम और एक हमारा होता है डेंसर मीडियम, ठीक है। यानी कि डेंसर में थोड़े पार्टिकल्स कंजेस्टेड होते हैं और रेयरर में खुले खुले हमारे पार्टिकल्स होते हैं। सो यार ये दोनों समझ लो एक मीडियम होते हैं। जैसे कि रेयरर हो गया हमारा, खुला खुला क्या है, एयर हो गई जैसे, ठीक है। और डेंसर हो गया हमारा, जैसे कि कोई भी हो सकता है यार, ठीक है, वाटर हो गया। अब लेकिन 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 अब ज़रूरी नहीं अगर मैं एयर कह रहा हूँ या फिर मैं जैसे वाटर कह रहा हूँ, ये डेंसर ही हो, बिल्कुल भी नहीं। अब ये जो वाटर है विद रिस्पेक्ट टू एयर, अगर एयर के साथ कंपेयर करेंगे तब ये जाकर डेंसर होगा हमारा वाटर। लेकिन अगर वहीं पर मैं कहूँ कि एक हमारे पास वाटर है और एक हमारे पास ग्लास है, ठीक है, इनमें से कौन सा रेयर होगा, कौन सा डेंस होगा। तो यार देखो वाटर है हमारा, ये है रेयर, और ग्लास होगा ये डेंसर होगा। बस कंपेयर के टाइम हमें देखना होता है कि ये क्या है, कंपैरिजन करेंगे तभी हमारे मीडियम आएंगे। ऐसे हम डायरेक्टली नहीं कह सकते कि जो रेयर है मीडियम वो एयर ही होगी, या फिर जो डेंसर मीडियम है वो हमेशा वाटर होगा ही होगा, नहीं। वो हमें कैसे पता चलेगा, वो अगर हम कंपेयर करेंगे उसमें हम देखेंगे कि डेंस कौन सा है, ठीक है। तो I hope आपको ये बेसिक क्लियरेंस होगी होगी इसकी कि कैसे होगा, क्योंकि यही हमारा सेकंड पॉइंट होगा इसी से रिलेटेड, जो कि है हमारा व्हेन लाइट पासिस फ्रॉम। अब देखो, अब मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि ये जो लाइट आ रही थी हमारी रे, वो इधर को भी जा सकती थी, ये उधर को भी जा सकती थी विद रिस्पेक्ट टू नॉर्मल। अब ये कैसे पता चलेगा हमें? अगर हमारी लाइट यहाँ पर देखो, एक मीडियम वन है, ये मीडियम टू है, ये हमें पता है, ठीक है, अलग अलग मीडियम है तब भी जाके रिफ्रैक्शन हमारी हो रही है। अब हमें क्या पता करना है यहाँ पर, देखो अगर तो हमारी लाइट है वो डेंसर टू रेयरर जा रही है, मान लो कि ये कुछ इस तरह से लाइट जा रही थी तो ऊपर हमारा डेंस है, डेंस से रेयर में जा रही थी, तो क्या होगा, यहाँ पर आपको हमेशा ये वर्ड याद रखने हैं, दो पॉइंट्स बताऊंगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो ये हमेशा अवे फ्रॉम नॉर्मल जाएगी, अवे फ्रॉम नॉर्मल। नॉर्मल तो आपको पता ही है ना क्या है, नॉर्मल क्या है हमारा, ये जो हम बीच में लाइन लगाते हैं, परपेंडिकुलर लाइन लगाते हैं विद रिस्पेक्ट टू मिरर या फिर सरफेस, ठीक है, तो उस, उसे हम नॉर्मल कहते हैं, ये आपने पढ़ा हुआ है नाइन्थ में। लेकिन अगर डेंसर टू रेयर है तो ये क्या होगा, सीधी जानी चाहिए थी पहली बात तो, ठीक है, ये कुछ इस तरह से जानी चाहिए थी सीधी। अब नॉर्मल से ये डेंस टू रेयर है तो अवे फ्रॉम नॉर्मल है, तो मतलब ये अवे इधर को जाएगी नॉर्मल से दूर, ठीक है। I hope आपको अब ये समझ में आ रहा होगा। लेकिन अगर ये रेयर टू डेंस होती, रेयरर टू डेंसर, तो हमारे पास क्या होता, ये टुवर्ड्स द नॉर्मल जाती, मतलब कि ये सीधी के बजाय नॉर्मल के और पास में जाती। I hope ये दो पॉइंट आपको समझ में आ गए होंगे। इनकी ट्रिक बता देता हूँ यार, देखो are to D मतलब रेयरर टू डेंसर जा रही है, तो ये क्या होगा, टुवर्ड्स नॉर्मल, ठीक है, टुवर्ड्स नॉर्मल होगी हमारी पाथ ऑफ लाइट। अब इसको आप कैसे कर सकते हो, डी आर ए याद रख लो यार, सिंपल है, या फिर आर डी टी याद रख सकते हो तो वो भी, लेकिन ड्रा ये थोड़ा आसान वर्ड है जिससे आप क्या कर सकते हो, देखो यार डेंसर टू रेयरर अवे, ठीक है, denser to rarer away from normal, इस तरह से आप इसको याद कर सकते हो आसानी से। अगर आपके पास कोई और ट्रिक है तो कमेंट कर दो। पहली हमारी डेफिनेशन थी, दूसरी हमारा पाथ था लाइट का कैसे जा रहा है। अगर मैं अब आपसे कहूँ कि ये हमारा नॉर्मल है और यहाँ से हमारी कुछ लाइट इस तरह से आई और यहाँ पर रेयरर मीडियम था और नीचे हमारा डेंस मीडियम है, या फिर इस तरह से कह सकता हूँ ऊपर हमारा वाटर है और नीचे हमारा ग्लास है, तो आप बताओ कि ये जो कहाँ को जानी चाहिए। वैसे तो ये सीधी जा सकती थी, देखो ऐसे, ठीक है, ये सीधी जा सकती थी, लेकिन यहाँ ऊपर क्या है, रेयर मीडियम है, नीचे डेंसर मीडियम है, क्या होगा, टुवर्ड्स जाएगी नॉर्मल, ठीक है, R D rarer to denser है तो टुवर्ड्स नॉर्मल होगी, तो मतलब ये सीधी जाने के बजाय नॉर्मल की तरफ को बेंड हो जाएगी। आई होप इतना सा आपको समझ में आ गया होगा। अब आपका होमवर्क ये है, इसको उल्टा कर दो, डेंसर मीडियम है यहाँ पर और नीचे रेयरर मीडियम है, आप यहाँ से बताना है कि ये इस तरफ को जाएगी या इस तरफ को, बस, ठीक है। ये आपका छोटा सा एक होमवर्क। अब थर्ड पॉइंट जो हम डिस्कस करेंगे वो सिंपल पॉइंट होगा यार, बिल्कुल सिंपल, आपने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी। तो ये मान लो हमारा एक सरफेस है, कोई भी मीडियम है, ऊपर डेंस लगा लो, नीचे रेयर, मर्जी हमारी, ठीक है, ये नॉर्मल है। अगर लाइट हमारी नॉर्मल से स्ट्राइक कर रही है, यानी कि साइड में से हमने देख लिया कैसे होगा रेयर डेंस वगैरह, अगर नॉर्मल से ही हमारी लाइट आ जाए तो क्या करना है, इसको बिना डेविएट किए यानी कि नॉर्मल से ही पास करवा देना है। नॉर्मल से कब होगी, यानी कि एंगल कितना है हमारा, 90 डिग्री आएगा ना, तभी नॉर्मल होगा हमारा, तब ये अनडेविएटेड हमारी लाइट रे पास होती है। ये था एक छोटा सा फिनोमिना। सरफेस फिनोमिना इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि ये हमारी क्या करती है, पाथ ऑफ लाइट को चेंज कर देती है, डायरेक्शन में उसकी चेंज आ जाता है वन मीडियम टू अनदर जब वो जाती है। बस ये था इतना सा पॉइंट, छोटा ही था, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब इस रिफ्रैक्शन का कारण पढ़ेंगे, ये रिफ्रैक्शन होती क्यों है, कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। तो यार उसका सिंपल सा कारण यही है कि when light travels from one medium to another, जब भी लाइट रेयर टू डेंस या डेंस टू रेयर जाए तो क्या होता है, स्पीड ऑफ लाइट में चेंज आता है हमारा। देखो वैसे लाइट की स्पीड होती है three into ten to power eight metre per second, ठीक है, ये हमारी लाइट की स्पीड होती है, सी कह लो इसको, ठीक है। लेकिन अगर इसको डेंस टू रेयर या रेयर टू डेंस जाए तो स्पीड कम ज़्यादा हो जाती है, इसीलिए वो रिफ्रैक्शन होती है हमारी, या फिर कहें लाइट बेंड हो जाती है। इट्स दैट सिंपल, बहुत आसान है यार, अभी तक इतना कुछ टफ नहीं आएगा इसमें। देखो यार ये हमारी है। अब मैं आपको एक छोटा सा पॉइंट बता देता हूँ, अगर लाइट डेंस टू रेयर जा रही है तो स्पीड ऑफ लाइट इंक्रीज होगी, अगर रेयर टू डेंस जा रही है तो लाइट की स्पीड डिक्रीज होगी। अब आप कहोगे यार समझ नहीं आया, या कहोगे मज़ा नहीं आया। देखो यार कैसे, ये हमारा नॉर्मल है, अब यहाँ से देखो लाइट कुछ इस तरह से स्ट्राइक कर रही है, ठीक है, हमारे पास कोई भी लाइट की रे है ये, ठीक है। अगर मैं कहूँ ऊपर हमारे पास एयर है लगा लो, ठीक है, और नीचे हमारे पास ग्लास है। अब आप मुझे ये बताओ एयर हमारा रेयर है या डेंस है, ठीक है, ऑफ कोर्स रेयर मीडियम है और नीचे है डेंस मीडियम। आर से डी तक जा रही है, are to D, speed की लाइट क्या होगी, कम हो जाएगी, इसलिए झुक जाएगी नॉर्मल की तरफ। स्पीड कम हो गई। अब जैसे ये सीधी जानी चाहिए थी, सीधी तो गई नहीं, अब ये बेंड हो गई towards the normal. I hope समझ में आ गया होगा। अगर ये वहीं पर इसका उल्टा केस होता तो ये एकदम से स्ट्राइक करके तेज जाती। कैसे? अगर ये यहाँ पर ऊपर हमारा डेंस होता और नीचे रेयर होता तब, तब ये जाकर कुछ इस तरह से होता। लेकिन अब जैसे ऊपर रेयर है नीचे डेंस है तो ये इस तरह से चली गई हमारी लाइट की रे। बस कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन आपको ये याद रखना है बस कि अगर एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लाइट जाती है तो स्पीड ऑफ लाइट चेंज होती है हमारी, इसी वजह से हमारी रिफ्रैक्शन की जो फिनोमिना है या रिफ्रैक्शन का जो प्रोसेस है वो होता है। बस अब देखो यार laws of reflection पढ़े थे नाइन्थ में, अब laws of Refraction आ गए हैं। ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ठीक है, सेम ही है हमारा। फर्स्ट तो हमारा वही है जो हम पढ़ते आ रहे हैं बचपन से, जो कि है कि incident ray, refracted ray and normal they all lie in same plane. देखो यार ये टू डी होता है, आपको पता है, इसीलिए ये सब एक ही प्लेन में लाई करते हैं। कौन कौन? इंसिडेंट रे जो इंसिडेंट होती है, रिफ्रैक्टेड रे और ये हमारा नॉर्मल एक ही प्लेन में लाई कर रहा है, थ्री डी नहीं है ये, ठीक है। ये तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, इस पॉइंट में आपको कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए मैं इसको इतना डिटेल में नहीं समझाने वाला, ठीक है। सेकंड पॉइंट है हमारा स्नेल्स लॉ। अब ये लॉ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप आगे प्लस वन प्लस टू इलेवेंथ और ट्वेल्थ में सोच रहे हो लेने की फिजिक्स, तो वो स्नेल्स लॉ इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको क्या पढ़ना है, देखो यार आपको बस एक इक्वेशन याद रखनी है कि sine of I divided by sine of R is always constant, ठीक है। अगर आपको ये लाइन समझ में आ गई या फिर ये इक्वेशन कहूँ मैं समझ में आ गई तो बस रट लो इसको। तो यार स्नेल्स लॉ है ये हमारा, आगे जाके एप्लीकेशन ये कैसे अप्लाई होता है ये आएगा आपको, लेकिन अभी के लिए सिर्फ इतना कर लो कि sine I by sine R is equal to constant one mu two. अगर आप सोच रहे हो कि क्या है ये, देखो यार आगे मैं बताऊंगा आपको कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। डिफरेंट मीडिया में ये डिफरेंट होता है ये सारा। स्नेल्स लॉ को आगे डिटेल में पढ़ेंगे, कहाँ पे पढ़ेंगे डिटेल में, हम स्नेल्स लॉ को पढ़ेंगे इस स्पीड ऑफ लाइट के सेक्शन में, ठीक है। और अभी के लिए आपको laws of Refraction समझ में आ चुके हैं, और अब हम करने वाले हैं effect of refraction on V lambda और एफ। अब ये वी लैम्डा एफ क्या है, आपके मन में ये होगा क्वेश्चन, ठीक है। तो मैं आपको सबसे पहले यही क्लियर कर देता हूँ यार। देखो वी है हमारा स्पीड, और जो हमारा ये लैम्डा है ये तो आपको पता ही है यार, ये किस लिए है, ये वेवलेंथ होता है हमारा, किस चीज़ की है बताता हूँ आगे, ठीक है। अभी के लिए ये देख लो, we speed है, लैम्डा हमारी वेवलेंथ है, और एफ है हमारी फ्रीक्वेंसी।
एफ क्या है हमारी? एफ है हमारी फ्रीक्वेंसी। अब ये किसकी है? हम पढ़ रहे हैं इफेक्ट ऑफ रिफ्रैक्शन, या फिर कहें effect on speed due to refraction, यानी कि रिफ्रैक्शन की वजह से स्पीड पर क्या फ़र्क होता है, हमारा क्या डिफरेंस आता है, वेवलेंथ पर क्या डिफरेंस आता है, फ्रीक्वेंसी कम होती है ज़्यादा होती है, क्या होता है, पढ़ेंगे इसमें। अब आपको देखो मैं एक फॉर्मूला लिखवा रहा हूँ, नोट कर लो कि frequency is always and always equal to speed by में वेवलेंथ। अब देखो अगर आपको ये फॉर्मूला समझ में आ गया है, इसको हम मार्क भी कर देते हैं, तो देखो अगर आपको ये फॉर्मूला समझ में आ गया तो आपके लिए कुछ भी डिफिकल्ट तो नहीं होने वाला। क्यों? Whenever light passes from rare to denser medium, अब कभी भी अगर रेयर टू डेंस अगर लाइट जा रही है हमारी, पहले पढ़ा था क्या था, डी आर ए पढ़ा था, तो क्या होता है उसमें डेंस टू रेयर अवे जाती है, आर डी टी आएगा यहाँ पर, टुवर्ड्स होगा नॉर्मल, ये तो आपको पता चल ही गया होगा, ठीक है, टुवर्ड्स द नॉर्मल। चलिए ये अलग बात। हमारा क्या है मेन कंसेप्ट कि रेयर टू डेंस अगर कभी भी लाइट जाए तो जो हमारी स्पीड होगी वी, वो हमेशा डिक्रीज होगी, ठीक है, और जो हमारी वेवलेंथ होगी वो भी डिक्रीज होगी, क्यों होगी बताता हूँ आगे। और बाद में जो हमारी फ्रीक्वेंसी है जो रह गई, ये हमारी चेंज नहीं होती। अब फ्रीक्वेंसी चेंज क्यों नहीं हो रही, ये तो कम हो रही है समझ में आता है, लेकिन फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती क्यों? क्योंकि जो हमारी फ्रीक्वेंसी है वो सोर्स ऑफ लाइट पर डिपेंड करती है, ना कि उसके पाथ पर। Depends on source of light, ठीक है, ये पाथ पर डिपेंड नहीं करती इसलिए चेंज नहीं हो रही फ्रीक्वेंसी हमारी, ठीक है। ये आप पॉइंट याद कर लेना कि फ्रीक्वेंसी क्यों नहीं चेंज होती, because it depends on source of light not on the path of light, ठीक है। लेकिन स्पीड और हमारी फ्रीक्वेंसी कम होती है। अब ये मैंने पहले ही बताया था आपको, देखो यार रेयर टू डेंस जा रही है तो स्पीड कम होती है, ये मैंने आपको पहले बता चुका हूँ मैं, ठीक है। और अब आप खुद सोचो ये कम हो रही है, फ्रीक्वेंसी पर कोई डिफरेंस नहीं आ रहा, लेकिन वेवलेंथ भी हमारी कम हो रही है। जितनी स्पीड कम होगी उतना ही वेवलेंथ कम होगा, तो यार फ्रीक्वेंसी चेंज कैसे हो सकती है? आप फॉर्मूला से भी बता सकते हो। मान लो हमारी स्पीड थी टेन और वेवलेंथ थी हमारी फाइव, ये सिर्फ एक एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, ठीक है, ऐसे वैसे कुछ होता नहीं। और अगर कम दोनों कम हो रही हैं तो ये कम कैसे होगी? मान लो अब एट बाई फोर होगी, देन दोनों इक्वल बात है यार, इसको भी कट करके टू आ रहा है, इसको भी टू, तो फ्रीक्वेंसी चेंज हुई? बिल्कुल नहीं हुई। तो ये था यार इसमें इफेक्ट में। और इसी का उल्टा होता है हमारा, अगर मीडियम डेंसर टू रेयर हो, ठीक है, अगर ये इसका उल्टा हो तो यार आप यहाँ इस सबको लिखकर एंड में लिख देना एंड वाइस वर्सा, मतलब कि अगर रेयर टू डेंस होगा तो इसका उल्टा होगा, स्पीड इंक्रीज होगी, वेवलेंथ इंक्रीज होगी, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, speed of light in different media, relation between refractive index and speed of light. अब आप कहोगे नई टर्म्स आ गई, आई हो I know, पता है मुझे यार नई टर्म्स हैं ये, लेकिन इंटरेस्टिंग भी होंगी आपके लिए। अब कैसे, अब देखो ये चीज़ें होती क्या हैं उसको समझाने से पहले मैं आपको ये बता दूँ, स्पीड ऑफ लाइट का आपको पता ही है, इसको सी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। सी यहाँ पर क्या है हमारी स्पीड ऑफ लाइट, स्पीड ऑफ लाइट। और जो हम ये म्यू का सिंबल यूज़ कर रहे हैं ये है हमारा रिफ्रैक्टिव आर और आई, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्या होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, नाइन्थ में पढ़ चुके होगे, लेकिन अगर नहीं पढ़ा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बस ये समझ लो एक तरह से मीडियम होता है जो हमारा अलग अलग उसकी वैल्यू है यार, ठीक है। एक तरह से ये समझ सकते हो कि जैसे हम लेते हैं ना कि एयर टू वाटर हमने ले लिया मीडियम, अलग अलग ले लिया, तो इसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू आएगी कुछ अलग आएगी, इसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू कुछ अलग आएगी, ठीक है। अलग मीडियम के अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होते हैं, बस इतना पढ़ लो, अभी इतना डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है इसके। यहाँ पर आपको तीन फॉर्मूला हैं, एक ही तरह के हैं तीनों, तीन के तीन फॉर्मूला एक ही तरह के होंगे। क्या होंगे? सबसे पहले हम लिखेंगे किसका फॉर्मूला, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का। क्या है फॉर्मूला हमारा, ये रहा आपकी स्क्रीन पे। लेकिन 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 मैं आपको बता दूं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऐसे ही नहीं निकलता किसी भी चीज़ का, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर आपको निकालना है तो वो हमेशा किसी मीडियम का निकलेगा, ठीक है। मान लो अगर हमें ग्लास का, मान लो अगर हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चाहिए तो कैसे निकलेगा। सबसे पहले हम लेंगे speed of light in air या वैक्यूम में, एक ही बात है, ठीक है। एयर में हम लेंगे, देखेंगे कि एयर में स्पीड ऑफ लाइट कितनी है, कितनी है three into ten to power eight, और हमें स्पीड ऑफ लाइट दी होगी उस मीडियम की जिसकी हमें फाइंड करनी है, जैसे कि यहाँ पर ग्लास की, ठीक है। नीचे हम ग्लास की स्पीड ऑफ लाइट लिखेंगे। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मिल जाएगा, कुछ भी हो सकता है, 1.5 हो सकता है, 1.2, 0.8, ऐसे अलग अलग छोटी छोटी वैल्यूज़ आती हैं हमारी, ठीक है। लेकिन अभी के लिए ये सिर्फ एक फॉर्मूला है जो आपको पता होना चाहिए। स्पीड ऑफ लाइट एयर में आप सी से रिप्रेजेंट करोगे, स्पीड ऑफ लाइट किसी और मीडियम में आप वी से रिप्रेजेंट करोगे। यहाँ से आप क्या कह सकते हो कि म्यू है जो हमारा वो किसके इक्वल है, सी बाई वी के। ये हमारा एक दूसरा फॉर्मूला बन चुका है। पहला कहाँ पे बना था, यहाँ पे बना था। तो अब है हमारा सेकंड इक्वेशन या फॉर्मूला कि एक, और यहाँ पर तो देखो सिर्फ एक ही मीडियम की बात थी, अब हम करेंगे बात यहाँ पर दो मीडियम होगी। अब यहाँ पर इसका मतलब क्या है, इस सिंबल का मतलब बताता हूँ, अभी फॉर्मूला लिखते हैं, चलो ये रहा। तो देखो यार इसका बहुत आसान है, देखो इसमें इतना उलझने की बात नहीं है। इस फॉर्मूला का मतलब क्या है हमारा, speed of light in medium one by में speed of light in medium two, बस ये है हमारा सेकंड। और थर्ड ये भी यार देखो मैं सेम ही लिखूंगा, इसी सिंबल को हम यूज़ करेंगे वन म्यू टू को। तो इसका मतलब क्या है, ये अभी सिर्फ फॉर्मूलाज पढ़ लो अभी यार, इसके ज़्यादा आपको डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है यार। तो देखो हमने क्या पढ़ा था, we one by we to, क्या मैं इसको लिख सकता हूँ? आप कहोगे यार ये क्या लिख दिया, यही तो है speed of light in medium one और टू, ठीक है। अब यहाँ से मैं क्या ये कह सकता हूँ कि speed of light in medium one, हमने फॉर्मूला पढ़ा था म्यू का क्या होगा, C by V, V one by V two आ गया हमारा, और इक्वल में हमने क्या लिखा, सी बाई वी टू। यही फॉर्मूला बनेगा जी, बिल्कुल यही फॉर्मूला बनेगा, ठीक है, इसमें कोई शक की बात नहीं है।
इनटू में या यहाँ पर डिवाइड है तो हम डिवाइड यूज़ करते हैं, यहाँ पर आएगा सी बाई वी वन। अब जब आप इसको सॉल्व करोगे ये कुछ इस तरह से आएगा, C by V two into में आ जाएगा, ऊपर आएगा V one by C, C से सी कट और V one by V two, यही तो हमने निकाला था ना, तो ये सिंपल है अभी तक तो, ठीक है। अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, यहीं यहीं से मैं बता रहा हूँ, या फिर आप याद कर लेना इसको अगर ये समझ में ना आए, कि यहाँ से हम लिखेंगे इसको कि mu two by mu one. इसको थोड़ा साफ करके लिखेंगे। अब यार देखो यहाँ पे बहुत होच पौच हो चुकी है, आप देख सकते हो यार। अब यहाँ पर हम म्यू वन टू को हम क्या कह सकते हैं कि refractive index of mu two with respect to refractive index of medium one. अब देखो यार वन म्यू टू का मतलब क्या होता है हमारा कि refractive index of medium two, दूसरे मीडियम का refractive index with respect to refractive index of medium one. बस बहुत सिंपल है यार फॉर्मूला, छोटा सा है हमारा यार, देखो इतने बड़े फॉर्मूले नहीं है यहाँ पर, सभी आपको इतने ही मिलेंगे। और एक छोटा सा फॉर्मूला और लिख लो यार, कभी भी अगर वेवलेंथ निकालनी हो आपको क्या करना है, पहले की वेवलेंथ अगर दूसरे मीडियम की निकालनी है तो पहले मीडियम की वेवलेंथ जो आपको दे रखी होगी उसको उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से डिवाइड करो, तो इस पे आपके न्यूमेरिकल्स भी आ सकते हैं। ये क्वेश्चन पक्का आएगा एग्जाम में कि क्या, कि कभी भी अगर वेवलेंथ दे रखी हो दूसरे मीडियम की तो आपको क्या करना है, पहले मीडियम की वेवलेंथ को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से डिवाइड करना है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई वगैरह नहीं करना। बहुत इंपॉर्टेंट था यार, इस पर तो आप एक हैश लगा लो कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम करेंगे factors affecting refractive index. Refractive index को कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो मैंने ये चीज़ करवाई, ये आपको एक मैंने बता दिया कैसे आएगा क्या, ठीक है। इसको आप एक और क्वेश्चन जो इसका बन सकता है वो है कि relation between wavelength of two mediums, ठीक है, वेवलेंथ ऑफ टू मीडियम्स के बीच में क्या रिलेशन होता है हमारा, ये हमने ऊपर लिख दिया। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से डिवाइड करना है सिंपल बेसिकली, और कुछ नहीं है इसमें। अब फैक्टर कौन कौन से अफेक्ट करते हैं हमारे, पहला तो है हमारा नेचर ऑफ मीडियम के क्या है हमारा, रेयर है, डेंस है, क्या है, उस पर हमारा फैक्टर अफेक्ट करता है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू चेंज हो जाती है। अगर एयर है तो उसका अलग होगा, आपको पता है, वाटर का अलग, ग्लास का अलग, सबका अलग अलग होता है। तो नेचर पे डिपेंड करती है हमारी क्या, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। अब पॉइंट नंबर टू है हमारा, वो है इंपॉर्टेंट है यार, टेम्परेचर, ठीक है, पूरा ही लिख देते हैं चलो यार। टेम्परेचर है जो वो है हमारा सेकंड पॉइंट, और टेम्परेचर पे क्या होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। अगर टेम्परेचर हमारा इंक्रीज होगा, ठीक है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसके साथ क्या होगा, वो होगा डिक्रीज। अब आप कहोगे ये यहाँ पर तो आपने डायरेक्ट कहा था, लेकिन यहाँ पर इसका उल्टा हो रहा है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर, लेकिन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ये स्पीड ऑफ लाइट की।
ठीक है, स्पीड ऑफ लाइट के। और अगर स्पीड ऑफ लाइट इंक्रीज होती है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑब्वियसली डिक्रीज होगा यार। तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे, इसकी बजाय अगर आप इसको लिखो कि टेम्परेचर इंक्रीज होता है हमारा और साथ में speed of light, speed of light को आप किससे रिप्रेजेंट कर सकते हो, सी से कर सकते हो, ठीक है। चलो सी क्या होगी हमारी, स्पीड ऑफ लाइट भी अगर हमारी इंक्रीज हो रही हो, ऑब्वियसली अगर टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो स्पीड ऑफ लाइट भी इंक्रीज होगी, और उसी के साथ हमारा जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो हो जाएगा डिक्रीज। इट्स दैट सिंपल कि टेम्परेचर इंक्रीज होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिक्रीज होगा, बस, ठीक है, इसमें इतना कुछ है नहीं। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ इसके साथ थर्ड पॉइंट आ जाएगा, इनसे आप रिलेट कर सकोगे। क्या है हमारा कि कलर और वेवलेंथ पर भी ये डिपेंड करता है। कलर छोड़ो, वेवलेंथ लिख लो अभी के लिए। तो यार यहाँ पर हमने फॉर्मूला ये रहा, वेवलेंथ पर भी तो डिपेंड कर रहा है हमारा। अब ये कैसे कर रहा है, मान लो यार फ्रिक्वेंसी से आप इसको रिलेट कर पाओगे कि मान लो एक तो वॉयलेट की जो हमारी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो ज़्यादा होती है किसके, रेड के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से। अब आपका काम ये है वेवलेंथ आपको पता करनी है कि वॉयलेट की ज़्यादा होती है या रेड की, वहाँ से आपको ये इक्वेशन समझ में आ जाएगी कैसे। अगर वेवलेंथ ज़्यादा है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी ज़्यादा होगा या कम होगा, वो कैसे पता चलेगा। वॉयलेट की देखो ज़्यादा होती है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रेड से। अब आपको इनका वेवलेंथ पता करना है किसका ज़्यादा होता है, बस सिंपल है यार, होमवर्क बहुत आसान, छोटी छोटी पॉइंट्स हैं यहाँ पर बिल्कुल। अब आखिर में आपका आ गया प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी। इसके बाद चैप्टर को हम अगले पार्ट में ले जाएंगे जिसमें हम पढ़ेंगे हमारा रियल और अपेरेंट डेप्थ, क्रिटिकल एंगल वगैरह, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बहुत सारे पॉइंट्स हैं, तो वो अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है, कंडीशंस, फैक्टर्स वगैरह। अब आपको प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी बताना है। उससे पहले मैं आपको बता दूं नोट्स के बारे में, अगर आपने नोट्स बना रखे हैं तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद ये ऐड आएगी, ये देख लेना अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो।
कॉन्ग्रेचुलेशंस।
थैंक यू.
अब तू भी टेंथ में हो गया, वो भी आईसीएसई बोर्ड।
हाँ यार,
सुना मैंने नाइन्थ की साइंस में 99, वाह मेरे भी इतने ही थे बट टेंथ में, मगर तू तो इतना नहीं पढ़ता था।
तीनों में मिलाकर है।
क्या
ट्यूशन पे हर महीने चार सौ दिए अलग, सिर्फ तैतीस ही आए हर सब्जेक्ट।
सभी सब्जेक्ट्स में?
नहीं यार, बाकियों में तो कर लेते हैं, लेकिन फिलूजी, बिलूजी और केमिस्ट्री में दिक्कत है।
तेरा मतलब फिजिक्स, बायोलॉजी और केमिस्ट्री में?
टेंथ में फेल नहीं होना चाहता। तेरे तो अच्छे आए थे, बता दे कैसे।
भाई मैंने तो Mission90Class 10 के नोट्स वाला पीडीएफ अनलॉक किया था।
क्या मतलब?
अरे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में गूगल फॉर्म का लिंक पिन किया हुआ है, उसे भरो, नोट्स लो, ऊपर से तेरे हर महीने ट्यूशन की हाफ प्राइस मतलब सिर्फ दो सौ रुपीज में पे करो इस यूपीआई आईडी पे और अपनी ईमेल आईडी पे एक दो चैप्टर नहीं पूरे सब्जेक्ट के नोट्स पाओ और ना ही किसी ट्यूशन की जरूरत, सिंपल।
सच में?
और इतना कम पड़े तो ये सुनो, अभी नोट्स अनलॉक करने पे टेलीग्राम पे उनका ऑफिशियल 24/7 सपोर्ट फ्री, और इन नोट्स के बेनिफिट स्क्रीन पे देख ले जो इन नोट्स को बाकियों से डिफरेंट बनाते हैं।
Thank you Sanjana.
Thank you छोड़, अभी मैंने तुझे ये बताया तो कूपन कोड के सेक्शन में मेरी यूपीआई आईडी डाल, मुझे भी बीस रुपए मिलेंगे।
हाँ वाह यार, मतलब जितने रेफर उतनी कमाई भी।
और क्या फ्री में थोड़ी बताऊंगी तुझे।
सही है यार, अभी लेता हूँ नोट्स, और दो फेलियर तो मेरे पास भी है।
कौन?
यश, साहिल और आशीष, चालीस रुपए तो इनके ही बन जाएंगे मेरे, और अभी और भी हैं।
हाँ हाँ बता दे उनको भी।
तो I hope आपने ये ऐड देख ली होगी यार। नोट्स के बारे में सभी इन्फॉर्मेशन आपको पता चल चुकी है अब एड्स से, ठीक है। छोटी सी ऐड थी, फनी ऐड बना रखी है, देखना एक बार। अब हम प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी पढ़ेंगे, इसमें हम स्नेल्स लॉ लगाएंगे। स्नेल्स लॉ, अगर आपने ऊपर वाले में स्नेल्स लॉ अच्छे से नहीं समझा, स्नेल्स लॉ कहाँ यूज हुआ, यहाँ पे हुआ है यार, छोड़ो उसको, छोड़ो, यहाँ पे देखते हैं स्नेल्स लॉ क्या बताया था मैंने, sine i by sine r constant होता है, या फिर कहूँ मैं U two by mu one. Snell's law sine i by sine r किसके इक्वल है, refractive index of second with respect to one, या फिर कहूँ you to one, यानी कि refractive index of second with respect to one. अब आपने क्या करना है, प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी में हमारे पास क्या हो रहा है अब वो समझते हैं जल्दी से, ठीक है। थर्टी मिनट के पास ही रखेंगे इस वीडियो को, इतना एक्सटेंड नहीं करेंगे फालतू में। ये थी हमारे पास डायग्राम, यहाँ पर बना लेते हैं। मान लो नीचे वाटर है तो ऑब्वियसली आपको ये समझ में आ गया होगा कौन सा रेयर है कौन सा डेंस, ठीक है। फिर भी मैं बता दूं, ये रे, रेयर मीडियम है वन और ये डेंसर मीडियम है टू। अभी तक तो सब नॉर्मल चल रहा है हमारे। और यहाँ हमारे पास एक नॉर्मल है, थोड़ा सा ये रहा, ये हमारे पास एक नॉर्मल आ गया, मान लो पी और क्यू इसको नाम दे देते हैं, कुछ भी दे सकते हैं। तो ये हमारे पास नॉर्मल है। हमने क्या किया यहाँ पर, लाइट को इंसिडेंट करवाया यहाँ, और ये क्या होगा, रेयर टू डेंस जा रही है तो टुवर्ड्स आएगी, ठीक है, आर डी टी। तो यहाँ पर ये टुवर्ड्स कुछ इस तरह से आई, क्या ये रे इस तरह से पास होगी? जी बिल्कुल। रिवर्सिबिलिटी में हमने क्या किया, इसको उल्टा नहीं किया, ठीक है, ध्यान से देखना। यहाँ पर हमने एक मिरर लगा दिया, नीचे भी एक मिरर प्लेस कर दिया यहाँ पर, ये था हमारा मिरर। अब मिरर ने काम को क्या कर दिया, सारे को उल्टा कर दिया। अब यहीं से ये पास होकर आई और यहीं से ये वापस चली गई, ठीक है। यहाँ से आई तो बहुत खुश होकर है कि मैं आगे जाऊंगी, लेकिन आगे मिरर मिल गया इसलिए ये वापस वहीं से चली गई रे। ये है हमारा प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी, इसमें और कुछ नहीं है। तो यहाँ से जो एंगल बनता है वो कौन सा होता है, एंगल ऑफ इंसिडेंस, पढ़ चुके आप। यहाँ से एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बना है, ये भी आपको पता है। और इस पॉइंट को, सेंटर पॉइंट को ओ नाम दे दो, कुछ भी दे सकते हो वैसे तो आप, ठीक। बस यहीं से आपको क्या पता चलेगा, रिवर्सिबिलिटी का प्रिंसिपल है, ठीक है। तो क्या होगा, sine i by sine r था स्नेल्स लॉ, उल्टा हो गया रिवर्सिबिलिटी में, तो क्या आएगा, साइन आर बाई में साइन आई किसके इक्वल आएगा, आपको पता होगा क्या होगा यार, उल्टा हो जाएगा सारा। तो mu one by mu two आएगा, किसके इक्वल होगा, म्यू वन टू के। यहाँ से अब आपको दो रिजल्ट मिले हैं। अब यहाँ से एक इक्वेशन, फाइनल इक्वेशन हमारी क्या है कि म्यू टू वन को जब आप म्यू वन टू से मल्टीप्लाई करोगे, यानी कि दोनों को मल्टीप्लाई करोगे, तो हमारा आंसर हमेशा वन के इक्वल आएगा, and that is the final equation. और इसी के साथ आपका चैप्टर नहीं, वीडियो खत्म हुई है, चैप्टर तो अभी आधा ही हुआ है यार, ठीक है। तो thanks for watching, अब आपसे सेकंड पार्ट में मिलेंगे बहुत जल्दी, बहुत जल्दी। तो thanks for watching, thank you.